सभी को नमस्कार, प्रणाम, आदाब और सत श्री अकाल। मैं उर्वशी आप सभी का हमारे चैनल Bhartiya Media पे स्वागत करती हूँ। पड़ोसी मुल्क पाक ने एक बार फिर नापाक हरकत की है। यहाँ हिंदुओं और भारतीय इतिहास से जुड़े प्रतीक को निशाना बनाया गया है। जानकारी के मुताबिक लाहौर किले के बाहर मौजूद महाराजा रणजीत सिंह की प्रतिमा को तोड़ दिया गया है। इस घटिया करतूत का आरोप तहरीक ए लब्बैक Pakistan टीएलपी संगठन से जुड़े एक व्यक्ति पर लगा है। बताया जा रहा है कि उसने पहले रणजीत सिंह के खिलाफ नारे लगाए और फिर उनकी मूर्ति को तोड़कर जमीन पर गिरा दिया। हालाँकि मौके पर मौजूद कुछ लोगों ने उसे रोकने की कोशिश की, लेकिन वो मूर्ति तोड़ने में कामयाब हो गया। बता दें कि महाराजा रणजीत सिंह की नाइन फीट ऊंची प्रतिमा को तीसरी बार तोड़ा गया है। इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वीडियो को बीजेपी लीडर विष्णुवर्धन ने अपने ट्विटर अकाउंट पर शेयर किया है। इसमें एक व्यक्ति को मूर्ति की एक भुजा तोड़ते हुए और बाद में शरीर को धक्का देते हुए देखा सकता है। वहां मौजूद अन्य लोगों ने उसे रोक लिया। खबरों के मुताबिक मूर्ति को तोड़ने वाले व्यक्ति को तहरीक ए लब्बैक Pakistan का सदस्य बताया गया है, जिसे पुलिस ने बाद में गिरफ्तार कर लिया। आपके क्या विचार हैं हमारी इस शॉर्ट न्यूज के बारे में? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।